ये दुनिया है जनाब, यहाँ दुनिया आपको मिट्टी में मिलाने के लिए ना कंधों पर उठा लेती है। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूँ आपके साथ आपकी अपनी होस्ट दोस्त DR.Y RAKHI, आपका स्वागत अभिनंदन है। लीजिए हम पहुँच गए सत्रह फरवरी। सत्रह फरवरी को Vijaya ekadashi है। इससे पहले जया एकादशी थी, ये Vijaya ekadashi है। जय और विजय जो है विष्णु भगवान के द्वारपाल हैं, एक दाएं एक बाएं खड़ा हुआ है। तो जया एकादशी और Vijaya ekadashi आती है। जया जय दिलाती है हर क्षेत्र में और विजय आपको हर कार्य में विजय दिलाती है। और ये दोनों की दोनों एकादशियां फागुन के महीने में आती हैं। आप दोनों, आपको सबको इस एकादशी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जैसा कि आप नाम से ही जानते हैं कि जो भी एकादशी फरवरी के महीने में आती है, ये दूसरी फरवरी के महीने में फागुन के महीने की एकादशी है, जिसमें जिसे हम Vijaya ekadashi कहते हैं। आपके हर जीवन के हर क्षेत्र में ये सफलता दिलाती है, विजय दिलाती है। और अगर आप कॉम्पिटिटर हैं, किसी एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं, आईएएस बनना चाहते हैं, आईपीएस बनना चाहते हैं, तो भले ही आप एकादशी पे व्रत ना करें, पर कुछ उपाय कर कर आप अपनी ज़िंदगी में बदलाव ला सकते हैं। क्या है वो उपाय मैं आपको बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले बिलीव इन कर्मा। विजय एक ऐसा खूबसूरत शब्द है जिसे सुनते ही सबसे पहले अमिताभ बच्चन जी याद आते हैं, क्योंकि याद होगा आपको अमिताभ बच्चन जी अपनी हर हिट मूवी के अंदर अपना नाम विजय रखते थे। और फिर बाद में तो ऐसी बातें होने लगी थी कि अमिताभ बच्चन जिस मूवी में अपना नाम ही विजय रख देते हैं वो उस पिक्चर का हिट होना पक्का है। तो हमने भी कई बार देखा कि हमारे साथ स्कूल में पढ़ने वाले और कई तरह के ऐसे बच्चे थे, ट्यूशन्स में पढ़ते थे, उनका नाम विजय था। क्यों? क्योंकि मम्मी ने अमिताभ बच्चन का नाम देखकर विजय रखा है, तो शायद हम हर क्षेत्र में विजय हो जाएँ। आपकी ज़िंदगी के अंदर अगर आप विजय होना चाहते हैं तो आपको बता दूँ, कलयुग के अंदर केवल दो ही भगवानों को आप पकड़ लीजिए, आपका जीवन कल्याणकारी हो जाएगा। एक हनुमान जी, दूसरे विष्णु जी। देखिए मैं आपको बता दूं, हनुमान जी की जब हम पूजा करते हैं तो हनुमान जी थे जो अर्जुन के रथ के ऊपर भी थे, झंडा पकड़े हुए थे, कृष्ण जी के साथ, कृष्ण जी सारथी बने हुए थे, वो रक्षक बने हुए थे। हनुमान जी थे जो राम जी के साथ कदम कदम पर साथ चल रहे थे, चाहे खोई हुई लंका हो, चाहे खोई हुई संजीवनी बूटी हो, चाहे खोया हुआ राम जी के मन का सुकून और सीता मैया की, की चूड़ामणि हो, उन्होंने ही ला कर दी, अंगूठी दी, ठीक है ना। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि जहाँ भी आप देख लीजिए कुछ भी चीज़ें हों वो हनुमान जी ने ढूंढी। तो अगर कलयुग में अगर हनुमान जी आपके सारथी, आपके दोस्त, आपके हमसफ़र बन जाते हैं तो कोई कष्ट और तकलीफ आपको छू नहीं सकती। नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बलबीरा।
अगर हम विष्णु जी की पूजा करते हैं तो संसार में कलयुग के अंदर किसी को क्या चाहिए? पैसा चाहिए। और विष्णु जी की जहाँ पूजा होती होगी लक्ष्मी ने वहाँ दौड़कर आना ही है। अच्छा, जो हनुमान जी की पूजा करता है शनि भी उसे तंग नहीं करता, क्योंकि शनि ने ये वरदान दे रखा है जो तुम्हारे शरण में आएगा उसे मैं तंग नहीं करूंगा। बच्चा क्या जीवन में जो विष्णु की पूजा करेगा वो शंकर का अपने आप ही प्रिय हो जाता है। तो मेरी दो बातों को जिंदगी में समझ लीजिए। अगर आपको बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं भी करनी तो हनुमान जी को पकड़ लीजिए और विष्णु जी की एकादशी पकड़ लीजिए, जीवन में विजय ही विजय होगी आपकी। तो आज आपको शालिग्राम जी की और श्री यंत्र की पूजा ज़रूर करनी है। आज आपको शालिग्राम जी और श्री यंत्र को स्नान कराकर साफ गंगा जल से, पानी से, गुलाब जल से थोड़ी देर धूप में रखना है। जब वो चार्ज हो जाए उसे अपने घर में लाएं और फिर पंचामृत से स्नान कराएं। पंचामृत से स्नान करा के साफ पानी से स्नान करके वो पंचामृत घर के सभी लोग पिएं तो बहुत अच्छा रहेगा। क्या अभी तक अगर आपके घर में श्री यंत्र और शालिग्राम कलयुग में नहीं है तो कहीं ना कहीं आपकी पूजा अधूरी है। तो मेरा आपसे निवेदन है कि आप अपने घर में शालिग्राम और श्री यंत्र ज़रूर रखें। इन दोनों का घर में होना मतलब साक्षात घर में लक्ष्मी और विष्णु का होना है, इनका होना बहुत ज़रूरी है। चंदन कुमकुम ज़रूर लगाएं। कहते हैं Vijaya ekadashi वाले दिन चंदन और कुमकुम का तिलक हमें घर के विजय तिलक के हिसाब से घर के सभी मेंबरों को लगाना चाहिए, करना चाहिए। विष्णु जी को भी लगाना चाहिए, घर के पुरुषों को, बच्चों को, महिलाओं को, सबको लगाना चाहिए। और ये विजय तिलक का स्वास्तिक भी अपने घर के मुख्य दरवाजे पर आज के दिन ज़रूर बनाना चाहिए। परिवार के सभी लोग आज भगवान को फूल अर्पण ज़रूर करें और अगर ये फूल पीले हों तो ओए होए फिर तो बात ही क्या, बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होंगे और ज़िंदगी के अंदर सुख देने वाले होंगे। आज आप हलवे खीर बनाकर गरीब बच्चों में, ज़रूरतमंदों में बांटें तो बहुत अच्छा है, क्योंकि आज एकादशी है, चावल नहीं खाना। आज माँ लक्ष्मी आपको हर जगह पर विजय दिलाए, इसलिए गुलाब के फूलों की माला माँ लक्ष्मी को अर्पण ज़रूर करें और हली श्री कृष्ण भगवान को भी गुलाब के फूलों की माला अर्पण करें और अपने घर के शालिग्राम पर दो तुलसा दल ज़रूर रखें। आज आप श्री शुक्त, श्री सूक्त और विष्णु जी का विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ ज़रूर करें, क्योंकि हम ये बात भूल नहीं सकते। एक तो ज़िंदगी में खूबसूरती दिलाने वाली Vijaya ekadashi हुए हुए और ऊपर से दिन है शुक्रवार का, मतलब पति पत्नी दोनों का ही दिन हो गया। जिस दिन पैसे आ जाते हैं ना, हम ज़िंदगी में वैसे ही विजय पा लेते हैं। ये सहयोग भी बड़ी मुश्किल से मिलता है। फागुन की ये खूबसूरत एकादशी जो हमें विजय दिलाती है, अगर वो विष्णु जी की हो और एकादशी हो और वो शुक्रवार वाले दिन हो तो लक्ष्मी जी को हम कैसे भूल सकते हैं। आज पति पत्नी को प्रसन्न करना है गुलाब के फूलों से पूजा कर कर, श्री सूक्त का पाठ कर कर, कनक धारा स्रोत का पाठ कर कर, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर कर, विष्णु चालीसा का पाठ कर कर आज आप चंदन का तिलक ज़रूर लगाएं। आज मंदिर में झंडे ज़रूर लगाएं। आज चावल ना खाएं, चावल का दान करें। आज पूरी रात्रि आप जागरण करें। एक दीपक ऐसा जलाएं अपने घर के अंदर जो सुबह से शाम तक ज़रूर जले। आज आप तुलसी की परिक्रमा ज़रूर करें। आज तुलसी पे दिया ज़रूर जलाएं।
आज तुलसी की आरती भी ज़रूर करें, इससे माँ विष्णु और लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर होगी। आज आप अपने घर की जो पोटली है, हर जगह हर क्षेत्र पर विजय पाने के लिए उस तिजोरी को खोलें जहां पोटली रखी है, वहां प्रणाम करें, चरण स्पर्श करें, नाक रगड़ें और बोले हैं साक्षात माँ लक्ष्मी आप मेरे घर पर बैठी हैं, माँ भवानी, माँ दुर्गा, हे माँ लक्ष्मी कृपा कीजिए, असीम कृपा कीजिए। मैं कमल गट्टे की माला पर आपका माला जाप करती हूँ। उस पोटली पर थोड़ा इत्र छिड़किए, थोड़ा दीप धीप धूप दिखाइए और बस उसे फिर बंद कर दीजिए। साक्षात माँ लक्ष्मी का रूप आपके घर में बैठे हैं, ऐसे मन के अंदर धारणा रखकर और अपनी ज़िंदगी के अंदर आप वो चीज़ें देखेंगे जो आपने लंबे समय से कभी सोची भी नहीं होंगी और इसके आपको हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड रिजल्ट्स मिलेंगे। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट एंड दोस्त DR.Y RAKHI, जहां पर आपको फागुन के महीने में पड़ने वाली Vijaya ekadashi, जो कि आपके और मेरे जीवन में विजय दिलाती है, उस एकादशी के बारे में मैं आपसे बात कर रही हूँ। उम्मीद है आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी और मैं आपसे इन्हीं दिनों में जो है दो दो मिनट के उपाय भी शेयर ज़रूर करूँगी, तो मुझे लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा, मेरी वीडियोज़ पर नज़र ज़रूर रखिएगा, कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, Jai mata di ज़रूर लिखिएगा। मुझे Facebook, Instagram, believe in Karma, five minute story, जोश मौज, शेयर चार्ट और ट्विटर पर भी फॉलो ज़रूर कीजिएगा। वहाँ भी सब जगह आपका प्यार चाहिए, लेकिन वहाँ पर मैं इन सब्जेक्ट्स पे बात नहीं कर रही हूँ। हर रोज़ मैं अलग-अलग वीडियोज़ अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे डाल रही हूँ जिस पर आपकी नज़र होनी ज़रूरी है तिथि के हिसाब से। तो अगर आपके पास स्मार्टफोन है तो आप इन सब जगह पर कम से कम मुझे फेसबुक पर believe in Karma, five minute story और मेरा ये वाला चैनल जो आप देख रहे हैं इन और जो है इंस्टाग्राम, इन पर तो ज़रूर फॉलो कीजिए क्योंकि यहाँ आपको महत्वपूर्ण और ख़ास जानकारी मिल सकती है। कमेंट्स में Jai mata di लिखिएगा। परमपिता परमात्मा से, महालक्ष्मी से मेरी यही कामना है कि हर क्षेत्र में आपको विजय मिले और विजय भी ऐसी विजय की हुए हुए झंडे गड़ जाए, दुनिया आपकी तारीफ़ें करे और आपकी तारीफ़ करते करते लोग थके ना। ईश्वर से यही कामना है मेरी। चलिए फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, अपना अपनों का रखिएगा खास ध्यान। Jai mata di.